नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अतुल और ये है OnePlus Nord CE 3 Lite 5G। दोस्तों, जैसे कि आपको पता होगा, इस फोन के बॉक्स में आपको मिलता है ये रेड केबल क्लब का कार्ड। तो ये जो कार्ड है आपको क्यों दिया जाता है, किस तरीके से आपको इसे यूज करना है, कौन कौन से बेनिफिट आपको मिल जाते हैं इस कार्ड के, और इस कार्ड के जो बेनिफिट्स है, फ्री बेनिफिट्स, आपको उन्हें कैसे क्लेम करना है, रिडीम करना है, हम देखने वाले हैं इस वीडियो में। तो इस कार्ड को अगर आप रिमूव करोगे तो आपको पीछे मिलता है एक QR code, ये रहा। आपको इस QR code को स्कैन करना है। तो आपको ओपन करना है क्रोम ब्राउजर को। एड्रेस बार में कैमरा का आइकन होगा, आपको इस पर टैप करना है। कैमरा पे टैप कीजिए और आपको इसे स्कैन करना है। और स्कैन करते हुए आपको फिर मिलेगा ऊपर में URL। फिर URL show करने के बाद आपको सर्च पे टैप करना है। तो इस कार्ड के जरिए आपको मिलते हैं 5 बेनिफिट्स। आपको मिलेगा 100 रुपीज का डिस्काउंट कूपन। आप अपने फोन की वारंटी को और 3 महीने के लिए एक्सटेंड कर पाओगे। स्पॉटिफाई आप यूज कर पाओगे 6 महीने के लिए, और वो भी बिल्कुल फ्री में। 5 GB आपको मिलेगा क्लाउड स्टोरेज, जिसमें आप अपने फोटो, वीडियो को या मीडिया फाइल को कर पाओगे स्टोर। और आपको मिलेगा 2000 रुपीज का डिस्काउंट कूपन टीवी के लिए। तो अगर आप OnePlus store से किसी भी टीवी को परचेस करोगे तो आपको मिल सकता है 2000 रुपीज का डिस्काउंट। तो आपको पांचों बेनिफिट मिलेंगे और वो भी बिल्कुल फ्री में। आपको बस इस कार्ड का यूज करना है। तो हमने इस कार्ड को स्कैन कर लिया है। अब आगे की प्रोसेस कैसे करनी है हम देखेंगे स्टेप बाय स्टेप। तो आपको स्वाइप अप करके नीचे आना है और यहाँ पे होगा open red cable club app, आपको इस पे टैप करना है। फिर इसमें होगा साइन अप, साइन अप पे टैप कीजिए। साइन अप लिखा होगा ऊपर में, उस पर टैप कीजिए। आपको अपना मोबाइल नंबर एंटर करना है। फिर करना है गेट कोड। आपके मोबाइल पे जाएगा एक OTP, आपको उस OTP को एंटर करना है। फिर करना है साइन इन। फिर जैसे आप साइन इन करोगे तो आपको यहाँ पे बॉक्स में टिक करना है, क्रिएट एंड लॉगिन कीजिए। तो सबसे पहला जो बेनिफिट है वो अनलॉक हो चुका है। 100 रुपीज का डिस्काउंट आपको मिलेगा सभी प्रोडक्ट पे, अगर आप OnePlus store से किसी भी प्रोडक्ट को परचेस करोगे तो आपको इस पर टैप करके करना है गेट बेनिफिट और क्लेम करना है। क्लेम करने के 7 दिन के अंदर आपको उससे यूज करना होगा, नहीं तो उसके बाद अगर आप यूज करोगे तो वो हो जाएगा कोलैप्स। अब बाकी बेनिफिट को अप्लाई करने के लिए, रिडीम करने के लिए आपको जाना है सेटिंग्स में, login with OnePlus account पे टैप कीजिए, अनलॉक now पे टैप कीजिए, साइन इन विद गूगल पे टैप कीजिए, ईमेल आईडी पे टैप कीजिए, टर्न ऑन, फिंगरप्रिंट पे स्कैन कीजिए। फिर आपको यहाँ पे शो करेगा माई डिवाइसेस, उस पर टैप कीजिए और ये है OnePlus Nord CE 3 Lite 5G, यहाँ पे ये होना चाहिए। फिर आपको करना है चेक बेनिफिट पे टैप।
तो अब आपको मिलेंगे यहाँ पे 3 benefits, OnePlus Care, 5 GB cloud space, TV discount coupon. OnePlus Care में आपको मिलेंगे 2 ऑप्शंस, एक तो आप 3 महीने के लिए अपने फोन की वारंटी को कर पाओगे एक्सटेंड, या फिर आपको मिलेगा 500 रुपीज का डिस्काउंट। तो मैं चाहता हूँ 3 महीने के लिए वारंटी को एक्सटेंड करना, तो आपको क्लेम पे टैप करना है। 3 मंथ एक्सटेंडेड वारंटी प्लान पे टैप कीजिए। आपका फोन होगा यहाँ पे, सिलेक्शन कीजिए, नेक्स्ट पे टैप कीजिए, बॉक्स में टिक कीजिए, एक्सेप्ट। तो आपके फोन की वारंटी एक्सटेंड हो चुकी है 3 महीने के लिए, मतलब आपको मिलेगी टोटल 15 मंथ्स के लिए वारंटी। तो आपके फोन के IMEI number के हिसाब से 3 महीने के लिए वारंटी को एक्सटेंड कर लिया गया है। तो अगर आप जाओगे फिर से माई डिवाइसेस में चेक बेनिफिट में, तो यहाँ पे लिखा होगा OnePlus Care में बेनिफिट क्लेम बाय अदर्स, मतलब कि आपने इसे क्लेम कर दिया है। अब बारी है 5 GB cloud space की। तो आपको अगर गूगल ड्राइव की तरह ही OnePlus का जो हे टैप क्लाउड है उससे यूज करना है अपने मीडिया फाइल को स्टोर करने के लिए, तो आपको इसे यूज करना है। यूज it पे टैप कीजिए, एग्री कीजिए, गोट it, allow कीजिए, अलाउ कीजिए परमिशन को। तो आपको यहाँ पे करना है साइन इन। उसके बाद आपके जो भी photo, note, recorder, wifi, browser history है आप उन्हें कर पाओगे ऑटो सिंक, मतलब कि ऑटोमेटिक बैकअप होंगे हे टैप क्लाउड में। जैसे आप गूगल ड्राइव में करते हो सेम उसी तरीके से आपको मिलेगा यहाँ पे 5 GB का स्टोरेज। और जो अगला है वो है टीवी डिस्काउंट कूपन। तो आपको यहाँ पे मिलेगा OnePlus के टीवी पे 2000 रुपीज का डिस्काउंट। तो अलग अलग मॉडल के हिसाब से आपको यहाँ पे मिल सकता है मैक्सिमम 2000 रुपीज का डिस्काउंट। तो आपको याद रखना है जब आप इसे क्लेम करते हो तो उसके 1 महीने के भीतर आपको यूज करना पड़ता है कूपन को। तो अगर आपको लगता है कि आप 1 महीने के अंदर टीवी परचेस करने वाले हो तभी आपको इसे क्लेम करना है। लेकिन अगर आपको लगता है कि आप 1 महीने के बाद परचेस करोगे टीवी को तो आपको अब इसे क्लेम नहीं करना है। जब आप टीवी परचेस करने वाले होंगे तभी आपको इसे क्लेम करना है। फिर भी अगर मान लेते हैं आपने क्लेम कर दिया तो आपको क्लेम now पे टैप करना है। चेक my benefit पे टैप कीजिए, ये रहा वो कूपन, आपको इस पे टैप करना है। कूपन पे यूज it पे टैप कीजिए, आपके फोन में ओपन होगा OnePlus store और फिर यहाँ पे होंगे ये टीवी। अब अगर आप किसी भी टीवी पे करोगे सिलेक्शन, जैसे कि अगर मान लेते इसे मैंने कर लिया, ठीक है, तो जैसे आप इसे करोगे बाय now, आपको नीचे यहाँ पे मिलेगा कूपन। तो आपके अमाउंट में से 2000 रुपीज हो चुका है डिस्काउंटेड माइनस, आप यहाँ पे देख सकते हो। तो मैंने अब इसे क्लेम कर दिया है, तो मुझे अब 1 महीने के अंदर इसे यूज करना पड़ेगा, नहीं तो ये जो कूपन कोड है वेस्ट हो जाएगा। तो हमने 4 बेनिफिट को रिडीम कर दिया है। अब जो आखिरी है वो है स्पॉटिफाई का 6 महीने का प्लान, और वो भी फ्री में। तो आपको यहाँ पे बैनर मिलेंगे, आप देख सकते हो यहाँ पे, और पहला है स्पॉटिफाई प्रीमियम, आपको इस पे टैप करना है।
तो ये है 6 महीने के लिए स्पॉटिफाई प्रीमियम फॉर फ्री। आपको एक्टिवेट फ्री ट्रायल पे टैप करना है, कंटिन्यू विद गूगल पे टैप कीजिए, ईमेल आईडी पे टैप कीजिए। तो पहले 6 महीने आपको फ्री में मिलेंगे, लेकिन उसके बाद आपको चार्ज होगा 119 रुपीज़ का पर मंथ। लेकिन आप जब चाहे तब 6 महीने के अंदर कभी भी इसे कैंसिल कर सकते हो इस प्लान को, ताकि आपका जो पेमेंट है वो कट ना हो आपके बैंक अकाउंट में से। लेकिन इसे यूज करने के लिए आपको देना पड़ेगा आपका UPI ID या फिर क्रेडिट और डेबिट कार्ड डिटेल, ताकि 6 महीने के बाद ये जो अमाउंट है ऑटो डेबिट हो आपके अकाउंट में से, तभी आप इस फ्री ट्रायल का यूज कर पाओगे। तो मान लेते आपने इसे कर दिया, ठीक है। जैसे कि स्टेट होगा, अगर मान लेते गुजरात, और यहाँ पे आपको अपनी UPI ID करनी है एंटर, फिर कीजिए कंटिन्यू। आपके बैंकिंग ऐप में या UPI app में आएगा एक पेंडिंग रिक्वेस्ट, आपको उसे अप्रूव करना है। तो ऑटो पे की रिक्वेस्ट को अप्रूव करने के बाद आपको यहाँ पे कहा जाएगा कि आपने प्रीमियम को सब्सक्राइब कर लिया है और जो पेमेंट होगा स्टार्ट होगा इस डेट से। हर महीने आपके अकाउंट में से इतनी अमाउंट डिडक्ट होगी इस डेट पे। फिर आपको करना है open Spotify, continue with Google पे टैप कीजिए और यहाँ पे आपका आ जाएगा प्रीमियम 6 महीने के लिए, अलाउ एक्सेस, अलाउ। तो अगर आप जाओगे सेटिंग्स में, अकाउंट में, यहाँ पे देखा होगा प्रीमियम प्लान पे यहाँ पे होगा एक्टिव प्रीमियम इंडिविजुअल बिलिंग का यहाँ पे डेटा दिया गया है कि बिल जो है कब से स्टार्ट होगा। अब प्लान प्राइस 0 है, लेकिन नेक्स्ट बिलिंग डेट आएगा इस तारीख को अक्टूबर में। दोस्तों इस तरीके से आपको अपने OnePlus के फोन में रेड केबल क्लब का यूज करके इन बेनिफिट को क्लेम करना है, इन्हें यूज करना है और वो भी बिल्कुल फ्री में। दोस्तों तो ये था इस वीडियो में। अगर आपको कोई भी सवाल हो तो आप हमें पूछ सकते हो। आप मुझे इंस्टाग्राम पे या फिर Twitter पे भी मैसेज कर सकते हो। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों।